हेलो एवरीवन, जय सिया राम। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और अब सकरात आने ही वाली है और हमारे हिंदू धर्म में सकरात यानी कि मकर संक्रांति का विशेष महत्व होता है। इस दिन बहुत सारे नियम लिए जाते हैं, धर्म किए जाते हैं, दान पुण्य किए जाते हैं। ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस चैनल पे आ चुकी हैं, आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और एक वीडियो के लिए मुझे बहुत बार कमेंट आ रहा था, इनफैक्ट पिछले एक दो साल से कमेंट आ रहा था, पर बस किसी कारण से मैं बना नहीं पाई थी। एक कमेंट बहुत बार आ रहा था कि ठाकुर जी के पट खुलवाने के लिए या मंदिर के पट खुलवाने के लिए नियम कैसे लेते हैं, आप हमें बता दीजिए प्लीज़। तो जल्दी से इस पे वीडियो बनाइए क्योंकि बहुत सारे जो सब्सक्राइबर हैं उनको ये नियम लेना भी है। तो आज की वीडियो में हम लोग बात कर लेते हैं कि पट खुलवाने का नियम आप कैसे ले सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, पट खुलवाना, जैसा कि आपको इसके नाम से ही पता चल रहा है, पट खुलवाना यानी कि गेट या दरवाजे खुलवाना। ये किसी भी भगवान के मंदिर के आप खुलवा सकते हैं। वैसे तो कई लोग सिर्फ जो है ठाकुर जी के खुलवाते हैं पट, कुछ लोग जो हैं इस तरह से कर लेते हैं, चार जगह ले लेते हैं कि हनुमान जी के खुलवा देंगे मंदिर के, ठाकुर जी के खुलवाएंगे, माता रानी के खुलवाएंगे और शिव जी के भगवान के मंदिर के खुलवाएंगे। तो आप इस तरह से चाहें तो एक सिर्फ ठाकुर जी के खुलवा सकते हैं, चाहें तो आप सिर्फ चार जनों के खुलवाएं, या फिर आप चाहें तो सात मंदिर के, ग्यारह मंदिर के, चौदह मंदिर के, इस तरह से खुलवा सकते हैं। या आप ऐसा कर सकते हैं, हर संक्रांत पे किसी भी अलग अलग मंदिर के आप खुलवा सकते हैं। ये पूरी तरह से आपके ऊपर है कि आप सिर्फ एक किसी भी मंदिर के खुलवाना चाहें या फिर अलग अलग मंदिरों के आप खुलवाना चाहें। अब बात कर लेते हैं कि ये नियम आप लेते कैसे हैं, इसे कैसे करना होता है, क्या पूरे साल करना होता है, हर महीने करना होता है या सिर्फ एक बार करना होता है। तो देखिए, जो ये पट खुलवाने का नियम होता है ये सिर्फ एक ही बार किया जाता है, यानी कि एक मंदिर के तो आप एक ही बार पट खुलवाएंगे सकरात वाले दिन। ये सकरात वाले दिन ही खुलवाए जाते हैं। तो आप सकरात वाले दिन, जैसे मान लीजिए इस बार ठाकुर जी के मंदिर के खुलवा रहे हैं, अगले साल सकरात वाले दिन आप हनुमान जी के मंदिर के खुलवा दें, इस तरह भी कर सकते हैं। तो आप इस तरह से जो है हर साल अलग अलग मंदिर के ले सकते हैं, या फिर आपने अपने आसपास कोई भी एक मंदिर के अगर एक बार भी खुलवा दिए तो भी कोई बात नहीं, बस आप और ना भी खुलवाएं। कहने का मतलब यह है कि आपका मन अगर करता है कि हर साल हम इस तरह से अलग अलग भगवानों के पट खुलवाएं तो आप वो भी कर सकते हैं। और अगर आपका मन करता है कि सिर्फ एक बार, जैसे मान लीजिए आपकी जहाँ की मान्यता हो, कोई देवी हैं तो उनके, या फिर कोई आपके जो है कुल देवता हैं उनके पट खुलवाना चाहते हैं तो आप एक बार भी कर सकते हैं। इस नियम में आपको क्या करना होता है, आपको मकर संक्रांति से एक दिन पहले, आपको एक दिन पहले ही जो है मंदिर के पुजारी को बोल के आना है कि कल मैं पट खुलवाऊंगी, जो भी उस मंदिर के भगवान होंगे उनके नाम के।
तो आप क्या करेंगे, उस मंदिर के जो भगवान हैं, उनकी जैसी मूर्ति है, बड़ी, छोटी, जैसी भी हैं, आपको उनके कपड़े लेने हैं। रेडीमेड मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप कपड़ा लेके सिलवा सकते हैं। तो आप उनके कपड़े लेके कपड़े सिलवा लेंगे। उसके साथ साथ आप अगर चाहें तो उनके जो आभूषण वगैरह है वो ले सकते हैं। चाहे तो आप जो है आर्टिफिशियल ले लें, चाहे तो आप गोल्ड के भी ले सकते हैं। साथ में आपको एक पर्दा ज़रूर लेना है। जिस भी मंदिर के आप पट खुलवा रहे हैं, उस मंदिर के हिसाब का आपको एक पर्दा लेना है और ये सारी चीज़ें आपको जाके पुजारी जी को दे देनी है पहले दिन कि हम कल ठाकुर जी के पट खुलवाने वाले हैं। पंडित जी क्या करेंगे, अगले दिन सुबह जब संक्रांत वाले दिन पहली आरती करेंगे, आपको समय बता देंगे तो आप आरती से पहले ही पहुंचिएगा ताकि भगवान जी को जो भी आपने वस्त्र वगैरह देने हो वो दे दें, पंडित जी उनका अच्छे से श्रृंगार वगैरह कर दें। उसके बाद पंडित जी पट बंद कर देंगे, यानी कि पर्दे लगा देंगे। उसके बाद जो पहली आरती होगी, उस आरती के बाद आप कुछ भी घर से बना के अपना भोग लेके जाएँ, कुछ भी ले जा सकते हैं आप, चूरमा ले जाएँ या फिर दाल चूरमा ले जाएँ, कुछ भी शुद्ध सात्विक बिना प्याज लहसुन का भोग बना के ले जाएँ, चाहे तो आप कोई मिठाई ले जा सकते हैं, फल ले ले जा सकते हैं। फिर जब पंडित जी आरती कर देंगे तब आपको भोग लगाना है भगवान जी को, अच्छे खूब कीर्तन वर्तन करके भजन गा के उनके पट खुलवाने हैं। उसके बाद आप पंडित जी को दक्षिणा ज़रूर दें। तो इस तरह से आप भगवान के पट खुलवा सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया, आप चाहे तो एक बार में एक मंदिर के खुलवाएँ या फिर आप हर साल अलग अलग भी खुलवा सकते हैं। इसमें ऐसी कोई वो नहीं है कि बस आप एक ही मंदिर के खुलवाएँगे, औरों के नहीं खुलवाएँगे या फिर आपको चौदह जगह खुलवाने हैं, नहीं। आपका अगर मन करता है सिर्फ़ एक भगवान के या मतलब आपके आसपास कोई एक मंदिर है उसके खुलवाने हैं तो आप वो खुलवा सकते हैं। आपका मन है कि नहीं, हम जैसे हर साल ले लेंगे, कभी माता रानी के किसी आसपास के मंदिर के खुलवा दिए, कभी बजरंग बली के, कभी शिव जी के, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, अब आप मान लीजिए किसी भी कारण से सुबह जल्दी की आरती में नहीं पहुँच पाए, कोई दिक्कत नहीं है, संक्रांत वाले दिन जब शाम को आरती होगी आप शाम की आरती के पट भी खुलवा सकते हैं। लेकिन ये खुलवाए जाते हैं सिर्फ और सिर्फ संक्रांत वाले दिन। जो पट खुलवाने का नियम होता है वो संक्रांत वाले दिन से लिया जाता है। इसमें पहले आपको कुछ नहीं करना, पूरे साल कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको पट खुलवाने से पहले थोड़ी तैयारी करनी होती है, भगवान के कपड़े वगैरह हुए और जो भोग वगैरह प्रसाद है वो सब की तैयारी करनी है आपको, और दान दक्षिणा देके आप अपने पट खुलवा सकते हैं।
और एक जो कॉमन क्वेश्चन लगता है मुझे आएगा, वो ये आएगा कि दीदी इसका उद्यापन कैसे करना है। तो देखिए, पट खुलवाना एक धर्म ही है, इसका कोई उद्यापन नहीं होगा, क्योंकि उद्यापन किसी जो आप नियम पकड़ते हैं ना, जैसे हफ्ते के आपने व्रत पकड़े, तीन सौ पैंसठ दिन का कोई नियम पकड़ा, उस चीज़ का उद्यापन होता है कि ये हमारा संपूर्ण हो गया। लेकिन पट खुलवाने वाले दिन तो आप एक ही दिन करेंगे उस चीज़ को, और उसी टाइम आप जो है उसका दक्षिणा वगैरह दे के संपूर्ण कर देंगे उसे, तो उसका कोई उद्यापन नहीं होगा। और जो भगवानों की पोशाक वगैरह है वो अगर आप खुद से सिल लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो जहाँ भी भगवान की पोशाक मिलती है वहाँ पर साइज़ बता के आप अपने भगवान की पोशाक ले सकते हैं, क्योंकि मंदिरों में तो थोड़े भगवान बड़े ही होते हैं। तो आप पुजारी जी से पूछ लीजिएगा कि जो इस मंदिर के भगवान हैं वो कितने नंबर के हैं, या कितने इंच के हैं, उसी हिसाब से आपको बहुत आसानी से पोशाक मिल जाएगी जो भी आपके आसपास बाज़ार वगैरह हो। और जो पर्दा आप लेंगे वो हो सके तो आप लाल रंग का लीजिएगा या फिर जो है राम राम जिस पे लिखा आता है कुछ इस तरह से लीजिएगा अच्छा सा, वो भी आपको आसानी से मिल जाएगा। आप काला, नीला इस तरह का पर्दा लेने से थोड़ा सा अवॉइड कीजिएगा। उसी के साथ साथ देखिए जो भी आपके श्रद्धा के हिसाब से, सामर्थ्य के हिसाब से आप कुछ उनके जो है ज्वेलरी वगैरह ले लीजिए। आप धातु में सोने चांदी की लेना चाहें तो वो ले सकते हैं, नहीं तो आर्टिफिशियल भी आप ले सकते हैं। और भोग प्रसाद की आपको व्यवस्था करनी होगी, तो आप जो भी भोग लगाना चाहें वो ले लें, उसके बाद आप जितना बांटना चाहें उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से आप अपने श्रद्धा और सामर्थ्य के हिसाब से सामान और दक्षिणा वगैरह बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से आप जो है किसी भी भगवान के, ठाकुर जी के, लड्डू गोपाल के, किसी के भी मंदिर के पट खुलवा सकते हैं।
तो बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो थी, फिर भी मैं लेट हो गई हूँ थोड़ी सी वीडियो को डालने में, लेकिन I hope मैंने आपके सभी डाउट क्लियर कर दिए होंगे। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट रह जाता है कि क्या, तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगी कि समय रहते ही आपके सभी कमेंट का मैं आंसर दे सकूं। फिर भी अगर कोई आ, कमेंट का आंसर मैं नहीं दे पाती हूँ तो मैं जो भी रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ, मैं उसमें जितने भी कमेंट होते हैं मेरे पास आए हुए, उनका मैं अपनी वीडियोस में ही सारे कमेंट के आंसर देते हुए ही नेक्स्ट वीडियो बनाती हूँ। तो आप उन्हें भी चेक कर लीजिएगा। और भी आपको संक्रांत से रिलेटेड सभी वीडियोस मेरे चैनल पे मिल जाएगी, उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अगर आपको थोड़ी बहुत भी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल पर जुड़े रहें। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलूंगी किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय सिया राम, राधे राधे।